नमस्कार बच्चों, सुबह से बच्चों के बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं कि सर अब क्या CET क्वालिफाइंग नेचर का नहीं होगा, अब हम क्या करें, हमारा भविष्य क्या रहेगा। तो मैं बच्चों को बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले मैं दैनिक सवेरा और सुरेंद्र धीमान जी व उनकी पूरी टीम का धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि उससे पहले मेरे खुद को लग रहा था कि CET क्वालिफाइंग को लेकर जल्द ही खुशखबरी मिलने वाली है। और जितने भी यूट्यूबर से वीडियो देखी मैंने, और सभी बच्चों को ये लग रहा था कि खुशखबरी CET को लेकर बहुत जल्द मिलने वाली है, लेकिन इस न्यूज़पेपर ने सरकार की मंशा को स्पष्ट कर दिया है कि अभी तक सरकार कोई मूड में नहीं है कि CET को हम क्वालिफाइंग नेचर का करेंगे। तो अब इसका मतलब है इस न्यूज़पेपर के आधार पर हमें अपने आंदोलन को और ज़्यादा एक्टिव करने की ज़रूरत है, जो हमने ज्ञापन सौंपने का प्रोग्राम चलाया हुआ है। और अब है ना, हमें अपने स्तर पर, बच्चों को अपने स्तर पर भी आगे आना होगा। सभी हरियाणा के अध्यापक आपके साथ है, हर एमएलए को आपको ज्ञापन देना होगा और एक Haryana police का ज्ञापन आप साथ में ज़रूर देना कि उनकी भी ज्वाइनिंग हो। और बच्चों के, Haryana police वाले बच्चों के मैसेज आ रहे थे और वो बच्चे है ना उनतीस मतलब तारीख को, उनतीस नवंबर को ना ताऊ देवीलाल स्टेडियम में इकट्ठा हो रहे हैं। मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा कि कौन सी लोकेशन रहेगी। और उन बच्चों का भी बहुत ज़्यादा दर्द है, लड़कों के और लड़कियों के जब रोते हुए मैसेज आते हैं तो एक अध्यापक को फील होता है। तो आप भी प्यारे बच्चों उन ज़्यादा ज़्यादा संख्या में अगर आप जाओगे ना तो सरकार आपकी बात है ज़रूर मानेगी। और CET क्वालिफाइंग को लेकर आप बच्चों निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हमें अपने आंदोलन को, हम सभी अध्यापक एक ऐसा प्लान करते हैं कि सीएम साहब से हमारी मीटिंग हो जाए और हम उनको समझाने में कामयाब हो पाएँ कि CET क्वालिफाइंग क्यों होना चाहिए। सभी बच्चे हैं ना, एक मौका ही तो मांग रहे हैं। और मैं आपसे कहता हूँ, आपको उदास नहीं होना है, निराश नहीं होना है। हम सभी अगर एक साथ मिलकर इस लड़ाई को संवैधानिक तरीके से लड़ेंगे तो जीत हमारी जरूर होगी। आप उदास मत हो। सभी हरियाणा के अध्यापक गण और सभी ऑफलाइन अकेडमियों का मैं धन्यवाद करता हूं कि इस मुहिम को वो सफल बनाने में अपना योगदान दे रहे हैं। और सभी हरियाणा के अध्यापक, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, सभी आपके साथ है खड़े हैं। और मैं कहता हूं Haryana police वाले बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप है अगर मतलब अपनी मांग सरकार को संवैधानिक तरीके से पहुंचाओगे तो हो सकता है कि मतलब जल्द से जल्द आपकी ज्वाइनिंग मिल जाए। हर टीचर आपके साथ रहेगा प्यारे बच्चों, और आपको पढ़ना भी होगा, लड़ना भी होगा। हम सब है ना इस जंग को ज़रूर जीतेंगे, तो निराश नहीं होना है। इस न्यूज़ को हमें इस वे में पॉजिटिव लेना है कि हमें पता चला सरकार की मंशा क्या है, तो हम अपनी मतलब जो ज्ञापन सौंपने का इस दौर को और एक्टिव करेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमें ज्ञापन सौंपना है, जिस लेवल पर भी हम अपने मतलब विचारों को पहुंचा सके, पहुंचाना है। और सीएम साहब से मीटिंग हो गई तो हम उन्हें समझाने की पूरी कोशिश करेंगे। पूरा कोशिश कर रहे हैं कि सीएम साहब से टाइम लेने का, ताकि हम उनको हरियाणा के हर युवा की मांग को उन तक पहुंचा सकें। तो यही इन्फॉर्मेशन देनी थी आपको, उदास नहीं होना है और पढ़ाई जारी रखनी है, लड़ना भी है, पढ़ना भी है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।